इस साधना के लिए आपको किसी भी प्रकार की साधना सामगरी क्रे करने की आवशकता नहीं है अब इसे छोटा सा निवेदन है आश्रम निर्मान का कारिय प्रगती पर है तो यदि पीछे से थोड़ी खटपट की आवाज आती है तो कृपया उसके लिए मैं अभी से शमा पर आर्थी हूँ इस साधना को करने के लिए गुप्त अवशक है इसमें किसी भी प्रकार की साधना सामगरी की आपको आवशकता नहीं है जिसको आपको संस्था से लेगा हो अथवा नहीं है और इस विशे में कोई भी प्रशा की चर्चा ना करें तो मचसे भी इस विशे में जानना चाहते हैं कि हजरात होते क्या है एक अथवा चर्चा नाम हजरात को जाने था और इसकी विशे में घाने कार नहीं होगी यह कार है इसमें सामगरी एवशक्षा का कोई नियम नहीं है हजरात के विशे में इस साधना में कोई भी मैंने पूर में बदाया है आपको से दियान से पढ़ें टेलिवराम चैनल पर जिसकी साधना में रुखी है यह माकाली का हुजरात है जिसका सीधा अर्थ है नहीं लेकिन अगर वो इतने सुभर में नहीं करेंगे तो अच्छा है इसे साधना के माध्यम से जो आपको उत्तर प्राप्त होंगे माता काली का या उजरात आपके किसी भी प्रशन का उत्तर देता है अर्थ है यह उत्तर सिर्णा या नहीं हो सकते है यदि आपको किसी भी विश्य में जानना है तो यह आपको हाँ या नहीं में उत्तर सीधे किसी के विशे में जानना चाहा है कि मैं इसके साथ बिजनस करें यह साथ नहीं नहीं तो वह भी आपके लिए अगले विक्ती के लिए भी लाब जायक होगा कुछ समय देख सके यह अधियंत आसान यह आपको निशन करूप है इसमें आपको प्रते दिन एक हजार वारजब करना है एक छोड़िश मंतर और से साथ ऐसे हैं जो लगातार आपको करना है मंतर लेकिन वह शुरू से ओम कालिक मातर कालिक मातर वोतों तेक एक इस दिन तक लंबहचरे का पालन करना है इस साथना को आपको कालिब अत्वा लान आसिन पर बैट करना है मद्द प्रदेश भोपाल में एक शविर का इजन किया जा रहा है जहां पर आप आसकते हैं और आप अनिक प्रकार की साथना करने की ज़रूरत नहीं है आप किसी भी शुक्रवार से साथना को शुरू कर सकते हैं सभी घ्यान प्राप्तों का पूर्ण गर्कारी के लिए इस वीडियों के अंत्में जाकर देखें समाने रहेगा साथना स्थान आपका घ्यान की आवश्चत नहीं है जो आपको याद करना है और प्रतीक दिन आपको मादर बश्माला इसी करने हैं त्रिया नहीं कर सकती है महुर्ट आपको बताया जा चुका है 21 दिन होने के पाद आप क्या करें कापूर का गाजन बनावी और उसमें कुछ दिन्दित सुगंदित चमें उने की तेल डाकर गाजन समाद कर रखे इसके बाद जिस दिन आपको इसका प्रियोग करना है आपको क्या करना है कि 11 वर्षी पच्चें अथ्वाँ साथ से 11 वर्षी किसी पच्चे के दाहिनी अंगूटे के अंगूटे पर काजन को लगाना है और उससे पहले एक पून जामकारी है इसका अपको क्य साथ रखे periods करना है अथ्वाँ है कोई इस आफ़्े के डिशल को रूप से टेलीगराम पे उपलब के तेलीगराम चैनल के दाहिने अंगूटे पर काज़र लगाने की नीचे लिंक डिस्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है उसे जोईन करें और महां से जाके आप पूर्ण जानकारी प्राफत कर सकते हैं और अभी जोगी साज़क और उसमें कुछ आखरतियां दिखने अलगे हैं उस समय जैसे ही उसे मैदारी नामाकन विधी दिखे आदी भी टेलीग्राम चैनल कर उप्राफत है जहां पर आप आकर साज़क दिखने लगे जो भी आवश्यक जानकारी है जो भी साधना है आप आकर सीख सकते हैं और तो उसको और आपकर आपको एक दिवसिय एक साधना करवाई दिखे जाएगी उसके बार एक विधी दिखेंगे जिनसे आप सवाल जबाब करेंगे करके आप बच्चे से प्रशन पूछ सकते हैं, जिसका जवाब वेहा या नामे देगा, और जो भी आप प्रशन पूछेंगे, जो भी उसका उत्तर मिलेगा, वेह एक सो प्रदिश सत्य होगा ही होगा, और उसके बाद जब आपको वेह हजरात को वापिस भेजना है, आपको वहीं क्रिया उल्टी करनी है, सबसे पहले माता को प्रणाम करके उनका धन्यवाद करें, और उसके बाद जब भी आगे उनको जरूरत हो, तो बुलाने के लिए आग रह करें तो सबसे पहले वे जाएं, फिर सिनहासन जाएगा, फिर हजरात जाएंगे, फिर फर्श हटेग मैदान का लिफा फादे का पानी हटेगा मैदान में, फिर से पेड उग जाएंगे, कभी पैसा न ले, इस कारे हे तू, अन्य था, सिद्धी चली जाएंगी जाएंगे उन्य था seguridad का था झाल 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 पेड़ ग्रुप नवंबर माह 2020 तंत्र जो सादक कम दिनों में कुछ प्राप्त करना चाहते हैं यह ग्रुप उनके लिए है महतंत्र विशेश महतंत्र दीपावली पर होने वाली अकाच्य एवं कम दिवसिय साधनाएं इतनी कम धन्राशी में आपको इतनी जानकारी कही प्राप्त होना संभव नहीं है यह मार उन्फ सादक के लिए है जिन्हें जीवन में तंत्र में बिना डेरिक कुछ अकाच्य पाना है जिसके माध्यम से वह प्रचलित एवं शक्ति शाली बनना चाहते हैं अत्यंत कम दिवस की साधना में इस मा के ग्रुप में निम्त लिखित रूप से श्रिंखला रहेगी साधनाय सत्य विक तंसिक राच्सिक तोटके तोटके आसन एवं घरेलू सामगरी से किये जाने वाले क्रिययोग ध्यान एवं योग निद्रा आयूर्वेट तंत्र तंत्र मंत्र यंत्र अध्यात्म विज्ञान जोतिश हस्त रेका और विशेश रहेगा विशेश सबसे अंत में है साधनाय तंत्र साधना मुद्र राज यक्ष एक दिवसी प्रियोग वश्मोहन अंजन एक दिवस प्रियोग नात्र तंत्र अचूक ज्वाजीत तंत्रून तिलिस्म स्रणडम तीन दिवस मंत्र साधना माता महा लक्ष मी दिवालि साधना एक रात्री चामुंदा शक्ति प्रियोग शाधना कृतक नाटे भभूच साधना महिला विशेशक कृतक नाटे भभूच साधना महिला विशेशक शमशक्या भूत अत्यंत दुशकर्मी अलामुक जिनल यंत्र निर्माण मर्गट लक्षमी यंत्र चलित को बेर यंत्र जोतिश एवम हस्त रेका इसके प्रतम पाँच भाग में साधकों ने जोतिश एवम हस्त रेका का ज्ञान प्राप्त किया है और यह वह ज्ञान है जो की अनेक वर्षों के शोध से आपको प्राप्त हो रहा है है अन्य था आप किताब पढ़ के सूचना प्राप्त एकर लेंगे लेकिन ग्यान फिर प्रैक्टिस से आएगा जोतिश सिखे भाग छे हास्त रेका सिखे भाग छे क्रिया योग योग निद्र एवं ध्यान अभ्यास क्रिया अध्यात्म एवं विज्ञान भगवद्म गीता श्लोक का अर्थ अत्वा बाइबिल आयुर्वेत तंत्र आयुर्वेत तंत्र पारद अति विशेश भाग दो प्रथम संसकार जानकारी विशेश अत्यान्त गुप्थ है वें सिर्फ पेड़ ग्रूप में ही जाहिर किया जाएगा स्टोन तोट के कुबेर सिधी तोट का नवंबर मा के पेड़ ग्रूप की धंद्राशी तीन भाग में विभाजित की गई है शुल्क जदी आप धंद्राशी आज से शुनित पाच नवंबर पाच सो एक रूपए आज से शुनित पाच नवंबर पाच सो एक रूपए शुनित शेह नवंबर से दस नवंबर आट सो पीस रूपए ग्यारह नवंबर से पंद्रा नवंबर नो सो दस रूपए 16 नवंबर से बीस नवंबर एक हजार दो सो एसी रूपए 21 नवंबर से 31 नवंबर एक हजार पाच सो रूपए आप जिस दिनाग्स में धंद्राशी जमा करेंगे शुल्क उपर लेखित अनुसार होगा यह इसलिए किया गया है जिस से सादक समय के महत्व को समझे नोट पेड़ ग्रुप का शुल्क आश्रम अनुदान नहीं है आश्रम अनुदान हे तू आप अपनी एक्षा अनुसार यथा संभध धंद्राशी अवश्य प्रदान करें यह ग्रुप 31 अक्टूबर की रात्री में बनाया जाएगा अक्टूबर की यह नहीं है झाले ग्रुप अनुदान नहीं है झाले तू छस्तों है